राजस्थान में विधान सबा चनाव के बिशाथ बिच चुकी है, पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिये है पिशली कड़ी में हमने बात की थी डीडवाना विधानसबा सीट की आज बात करेंगे भूपालगड विधानसबा सीट के बारे में नमस्कार दरनगरी न्यूस के खांस प्रोग्राम चिनावी नगरी में आप सभी का स्वागत है मैं सद्धिका मनोहर सोनी आपके साथ राजिस्थान के मारवाड शेत्र में मौजूद है जूदपुर जिला जहां बसा है भूपालगड विधानसबा शेत्र जो अनुसूचिक जाती के लिए आरक्षित है साल 2018 में हुए विधानसबा चिनाव में सीट पर 2,78,500 पिच्चान में मतदाता थे जिन्होंने RLP उमीदवार पुकराजगर्ग को 68,386 वोटों से विधायक बना दिया था तो वही कॉंग्रेस उमीदवार भवरलाल बलाई को सिर्फ 63,424 मतदाताओं का बरुसा ही हासिल हो पाया था और उन्हें 4,962 वोटों से हार का सामना करना पड़ा था बात करें 2023 में होने वाले विधानसभा चनाव की तो कॉंग्रिस और बीजेपी दोनों पार्टियों ने अपने अपने प्रत्याशी मैदान में उतार दिये हैं इस सीट से वर्थबार में पुकराजगर्ग विधायक है जो राश्विय लोगतांत्रिक पार्टी से है इस बार होने वाले विधानसभा चनाव में यहां 3,2,215 मत दाता है जो अपने मत का प्रयोग करेंगे वही अगर यहां के जातिकत समीकरण पर गौर करें तो यह सीट एक तरफ जाट बहुल्य सीट मानी जाती है लेकिन फिलाल यह सीट अनुसूचित जाती के लिए आरक्षित है जो किसी भी प्रत्याशी की हारजीत का समीकरण बना भी सकती है तो बिगार भी सकती है बता दे बोपालगड विधानसभा सीट का गठन उनने 677 के परिसमन के दौरान हुआ था लेकिन इस बार भोपालगड विधानसभा सीट के परिणाम किस पार्टी के पक्ष में होंगे इसका फैसला तो जनता ही करेगी अगली कड़ी में बात करेंगे अगले विधानसभा शेत्र की तब तक के लिए नमस्कार